दोस्तों तो आज की वीडियो काफी जादा काम की वने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किसी भी PDF को मुबाइल से एडिट कैसे किया जाए एक्जामपल के तोर पे मैं आपको फिलाल में एक PDF दिखा देता हूँ देख सकते हैं स्क्रीन पे जो declaration.pdf है इसको मैं एडिट करके दिखाऊंगा आपको फिलाल में ये इस तरीके का है और आप चान पहेंगे कि मुबाइल से कैसे इसको एडिट करना है फिलाल में आप देखी जो normal होता है PDF व्यूवर उसमें कहीं भी edit option नहीं आता अगर आपको इसके अंदर को image लगानी है कोई इसका text edit करना है वो नहीं आता आपको केवल google पर search करना है कोई भी browser के अंदर आप google पर जाकर search कर सकते है edit pdf और यहाँ पे एक website है जो मैं आपको recommend करूंगा देख सकते हैं स्क्रीन पर दोस्तों यह sejda.com sejda.com कोई भी यह paid review बेगर नहीं है यह एक तरीके से method है जो मैं आपको बता रहा हूँ यह देख सकते हैं sejda.com हमने open किया है यहाँ पर देख सकते हैं upload pdf file आ रहा है इसको हम जैसी touch करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं files को option आ रहा है files में हम लोग गए और अपना जो भी हमारा PDF है उसको हम लोग select कर लेंगे documents में चलते हैं documents में आने के बाद यहाँ से हम लोग अपना जो declaration में कह रहा था उसको मैंने यहाँ पर on कर लिया है देख सकते हैं दोस्तों यहाँ आ गया है यहाँ पर सारे options आपके सामने है यहाँ पर देखिए pencil है आपको कुछ image edit करना है तो तीसरे option पर वो बना हुआ है तो यहाँ पर आप देखिए declaration के उपर tap करता हूँ और देखिए यहाँ पर हमारा keyboard on हो गया देखिए declaration की spelling में edit कर देता हूँ देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर यह एडिट होगे अगर आपको कुछ और लिखना है कहीं पर तो simply वहाँ पर टच करिएगा और वह चीज़ आप एडिट कर पाएंगे देख सकते हैं आपर government of India में भी आप कुछ एडिट कर सकते हैं ऐसे करके कहीं भी और यहाँ पर जब डिकलेरेशन का पीडियाफ था एडिट हो चुका है कैसी लगी वीडियो कोई भी सवाल या सुझा हूँ है इसको लेके तो comment करिएगा मैं जरूर रिप्लाइ करूँगा वीडियो को लेकर के share करिए ऐसी काम की वीडियो जब को मिलते रहेंगे हमारे चैनल पर